तो hello friends, welcome back to my channel. और फ्रेंड, आज की वीडियो सीरीज़ के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं graph traversal in data structure, यानी Data Structure के अंदर किस तरह से हम लोग ग्राफ को ट्रेवर्स करेंगे। ट्रेवर्स यानी बारी बारी से हर एक नोड पे विजिट करना। क्लियर? तो आइए देखते हैं। इससे प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने बहुत सारे टॉपिक्स को कवर अप किया हुआ है, तो प्लेलिस्ट बना है, प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से उसे चेकआउट कर लीजिएगा। यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट कह रहा है कि graph traversal means the visiting all the node of the graph, यानी वही मतलब जो मैंने बताया, यानी जो भी आपका ग्राफ दिया है उसके सारे नोड को कम से कम एक बार क्या करना, विजिट करना। और ये किस तरह से होता है, दो तरीकों से ये पॉसिबल है। पहला आपका है ब्रेथ फर्स्ट Traversal, जिसे हम लोग सर्च भी कहते हैं, जिसे हम लोग शॉर्ट में BFS कहते हैं, और दूसरा आपका होता है Depth First Search, जिसे हम लोग DFS कहते हैं। Is that clear? आइए हम देखते हैं कि BFS और DFS क्या होता है। तो BFS की अगर मैं बात करूं तो इसमें कह रहा है कि in breadth first search one node is select as a start position, यानी जो Breadth First Search है उसमें हम क्या करते हैं, एक नोड को एज ए स्टार्ट पोजीशन मान लेते हैं and it is visited and mark, और उसको हम क्या कर लेते हैं, विजिट कर लेते हैं और उसको मार्क कर देते हैं कि हाँ ये नोड आपका विजिट हो चुका है। Clear? Then all unvisited node are adjacent of the next node and visited and mark in same sequential order. और जो आपके अनविजिटेड नोड रहेंगे, जिनको हम लोग विजिट नहीं किए रहेंगे, उनको हम क्या करेंगे, एडजेसेंट की तरह वर्क करेगा और उसको हम क्या करेंगे, नेक्स्ट नोड के अकॉर्डिंग विजिट करते जाएँगे और जैसे जैसे हम नोड की तरफ बढ़ते जाएँगे उसको विजिट करके उसको मार्क करते जाएँगे कि हाँ ये नोड आपका कंप्लीट हो गया। आइए एक एग्जाम्पल के द्वारा समझेंगे। ये आपका एग्जाम्पल दिया हुआ है जिसमें आपको कितने नोड दिए हुए हैं, तीन, तीन छः, तीन नौ आपके नोड दिए हुए हैं, टोटल नाइन नोड्स हैं, A B C D E F G H और साथ ही साथ यहाँ पे एस दिया गया है। आप चाहें तो कोई भी लिख सकते हैं, इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है, समझने के लिए। यहाँ पे हमने क्या किया है, ए को एज ए स्टार्टिंग पोजीशन हमने मान लिया है, तो ए को हमने विजिट कर लिया, तो ए को हमने लिख दिया। अब देखना है कि ए से कितने नोड आपके जुड़े हुए हैं, तो बी आपका जुड़ा हुआ है, एस जुड़ा हुआ है, तो सबसे पहले कौन आएगा, बी आएगा। अल्फाबेटिकल अगर हम बढ़ेंगे तो, तो बी आपका हो जाएगा, देन उसके बाद एस हो जाएगा। क्लियर? बीच बीच में आपके कॉमा दे, देते जाना है। उसके बाद आपका क्या है, यहाँ पे हमने यहाँ तक के पूरे कंसेप्ट को देख लिया। उसके बाद हमें एस तक पहुंचना है। एस से कौन कौन से जुड़ा हुआ है, सी जुड़ा हुआ है, जी जुड़ा हुआ है। तो पहले क्या आता है, पहले सी आता है, तो पहले हमने सी लिख दिया, उसके बाद जी आता है तो हमने जी लिख दिया। अब यहाँ पे हम पहुंच गए, यहाँ पे सी पे, यहाँ से कौन कौन जुड़ा हुआ है, डी जुड़ा हुआ है, ई जुड़ा हुआ है, एफ जुड़ा हुआ है। तो पहले कौन आता है, डी आता है, देन उसके बाद आपका ई आता है, उसके बाद एफ आता है, तो लास्ट में बच कौन गया आपका एच। तो इस तरीके से हमने क्या किया, BFS के यूज से, अ, इसके एग्जाम्पल को फाइंड आउट कर लिया। आइए हम लोग DFS को समझ लेते हैं। तो फ्रेंड DFS जिसे हम लोग Depth First Search कहते हैं, follows the first a path from the starting node To an ending node. यानी हम क्या करते हैं, इसमें फर्स्ट पाथ को स्टार्टिंग नोड से एंडिंग नोड तक के बीच के लिए मान लेते हैं, then other path from the start to the end and so forth until all the nodes have been visited. Clear? तो ये आपका पॉइंट है, इसको हम एग्जाम्पल के द्वारा समझ लेते हैं। एग्जाम्पल आपके सामने मौजूद है। यहाँ पे ए है, पहले तो ए हो जाएगा, उसके बाद आपका बी होगा, उसके बाद आपका एस हो जाएगा। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब बारी आता है यहाँ से, यहाँ से सी से कौन कौन से जुड़े हुए हैं, एफ जुड़ा हुआ है, डी जुड़ा हुआ है, ई जुड़ा हुआ है। तो पहले ई आएगा, क्लियर। लेकिन अब देखना है कि ई से भी कौन जुड़ा हुआ है, तो ई से आपका एच जुड़ा हुआ है और एच से कौन जुड़ा हुआ है, जी जुड़ा हुआ है, तो जी हो गया। और लास्ट में हम क्या करेंगे, एफ को लिखेंगे। तो इस तरीके से Depth First Search जो होता है वो वर्क करता है। तो यहाँ तक I hope पूरा कंप्लीटली आपको समझ में आ गया होगा। और एक दो बार अगर आप प्रैक्टिस करें तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। जल्द मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.